Now the other form of alternative assessment is project assessment. So project assessment is another type of assessment that is used to assess children's academic process. अब देखिए, हम ये चाह रहे हैं कि जब बहुत सी एक्टिविटीज़ को हम असेस करने जा रहे हैं और हम चाहते हैं कि उसकी शख्सियत का हर पहलू सामने आए, तो उसमें Project Assessment भी एक बहुत बड़ा रोल रखती है। आप बच्चे को कोई छोटा सा टास्क देते हैं, जिस उम्र और जिस दर्जे का वह है उसी लिहाज से हम उसको टास्क देते हैं और फिर ये देखते हैं कि वो उस टास्क को प्लान कैसे करता है, उसके रिसोर्सेज को कैसे इकट्ठा करता है, फिर उसको मैनेज कैसे करता है और उस प्रोसेस के बाद वो प्रोडक्ट किस शक्ल में लेके आता है। ये भी तो प्रोजेक्ट है कि वो एक छोटा सा विजिटिंग कार्ड बना दे। अब वो कार्ड कैसे बनाना चाहेगा, वो सोचेगा कि एक पेपर है, अब उसको मैं फोल्ड कर दूं और वो कार्ड की शक्ल का होगा। अच्छा, जब वो कार्ड बनाने लगता है फिर वो समझता है कि कार्ड के ऊपर कुछ चीज़ें होती हैं तो वो कुछ ड्रॉ करेगा। फिर उसको ये भी पता है कि उसके ऊपर कुछ लिखा भी होता है, कुछ राइट करने की कोशिश करेगा। मे बी वो उसमें कोई एक्सटर्नल पार्टिकल जैसे कोई फ्लावर या कुछ और, कोई स्टार या कोई स्टिकर रखना चाहे। तो जब वो मुकम्मल तौर पे आपके सामने लेके आएगा, that will be a final project. तो हम ये देखते हैं कि प्रोजेक्ट के दौरान उसका थिंकिंग प्रोसेस क्या चल रहा था। The curriculum and assessment procedures become integrated. यहाँ दिलचस्प बात यह है कि जो कुछ आप उसको पढ़ा रहे हैं करिकुलम में, जो आपने उनको स्किल्स सिखाए हैं डिफरेंट, वो सारे स्किल्स इस वक्त इकट्ठे होकर उसकी अकल में हैं और उस वो उन्हीं के मुताबिक प्रोसेस करेगा चीज़ों को और उन्हीं के मुताबिक वो प्रोडक्ट बनाएगा। यानी जो स्किल्स हमने उसको सिखाए हैं वो सारे के सारे बरुए कार लाएगा। Procedures used are intelligence fair. They do not rely solely or primarily on language and logical thinking. तो हमारी कोशिश ये होती है कि प्रोजेक्ट इस तरह से दें कि वो सिर्फ लैंग्वेज के ना हों या लॉजिकल थिंकिंग के ना हों, बल्कि उसमें कोई आर्टिस्टिक वैल्यू भी हो सकती है, उसमें और भी बहुत सी चीज़ें हो सकती हैं। तो कोई इस तरह के प्रोजेक्ट दें जिसमें उसकी सारी जहनी सलाहियतें इस्तेमाल हों। The procedure embeds assessment into real world activities that are meaningful to children. देखिए, बच्चों के लिए थियोरेटिकल नॉलेज बहुत मुश्किल भी है और उसको समझना भी उनके लिए मुश्किल है। तो जो रियल लाइफ में हो रहा है, जैसे मैंने अर्ज़ किया कि आप उसको कह रहे हैं कि अपनी फ्रेंड के लिए एक बर्थडे कार्ड बना दें, या अपने पेरेंट्स के लिए वो मदर कार्ड बना दें, या वो एक छोटा सा डॉल हाउस बनाने की कोशिश करे, या कोई छोटी सी डॉल ही बना दें, तो वो उसके लिए प्रोजेक्ट है। अब जो रियल लाइफ चीज़ें हैं, जैसे हम ये भी कह सकते हैं कि वो किस तरह से अंडा उबाल सकती है, या वो छोटे से फूलों की अरेंजमेंट बना सकती है, या वो कागज़ की मदद से एक गुलदस्ता बना के दिखाए। तो जिस उम्र का बच्चा है उसके मुताबिक उसको प्रोजेक्ट देंगे जो वो कर पाए, और फिर हम देखेंगे किस तरह से उसने उसमें अपने थिंकिंग प्रोसेस को, अपनी लॉजिक को और अपनी इंफॉर्मेशन को इस्तेमाल किया।
कितने कॉन्फिडेंटली और जिन जिन चीज़ों की ज़रूरत थी उनको कैसे जॉट डाउन किया, एनलिस्ट किया, कैसे वो उनको लेके आया, इकट्ठा किया, फिर क्या तरकीब वो उनको अब पेश करने के लिए इस्तेमाल कर रहा है। तो बहुत सी चीज़ें एक प्रोजेक्ट के अंदर शामिल होती हैं। जैसे हमने ये कहा कि रियल लाइफ से जो प्रोजेक्ट आप उनको देंगे वो उनके लिए ज़्यादा दिलचस्पी का बायस होंगे, क्योंकि वो इर्द गिर्द ये चीज़ें देखते रहते हैं। The procedure used identify and emphasize children strengths. अब जिस बच्चे में जितनी ज़्यादा सलाहियत होगी वो उतना मुकम्मल, अच्छा, बेहतरीन, दूसरे लफ्ज़ों में परफेक्ट प्रोजेक्ट बनाएगा। क्योंकि आपने देखा होगा कि कई बच्चे अगर कुछ तस्वीर बनाना चाहते हो तो वो बड़ी डिटेल में चीज़ें बनाते हैं कि अच्छा उसमें तो ये पौधे भी उगे हुए थे, करीब के पौधे जो है वो छोटे थे, किस तरह से वो नज़र आ रहे थे, फूलों के रंग क्या थे। या अगर वो कोई डॉल बनाने की कोशिश करते हैं तो उसके हेयर भी ड्रॉ करते हैं, उनके ऊपर हेयर क्लिप भी ड्रॉ करते हैं। तो ये वो सारी डिटेल्स जो बच्चा अब तक सीख चुका है, जो उसके मुशाहिदे में हैं या जो करिकुलम में एक्टिविटीज़ चलती रही हैं, उन सबको वो इकट्ठा करने की कोशिश करेगा और हमें उसकी मजमूई सलाहियतों के बारे में जानने में बड़ी मदद मिलती है अगर हम उनको रियल लाइफ प्रोजेक्ट जो हैं वो दें और फिर उनको एक अच्छे से असेस भी करें। जैसे हमने बाकी तमाम चीज़ों के लिए रूब्रिक्स बनाई थी, प्रोजेक्ट के लिए भी एक अच्छी रूब्रिक बनाना ज़रूरी है।